नमस्ते। देखते हैं आपके पर्सन कल रात किस एनर्जी में थे, देखते हैं आपके पर्सन क्या कुछ सोच रहे थे आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर। सबसे पहले एक लाइक कर दो, ठीक है। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत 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 ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। और जो पहले से ही लाइक कर देते हैं, क्या मैं कैसे शुक्रिया अदा करूँ मैं आपका, मुझे शब्द नहीं है मेरे पास। जो मुझे भर भर के प्यार देते हैं, मैं उनके लिए शब्द ही नहीं है कि मैं कैसे आपका शुक्रिया अदा करूं। ओके, तो देखते हैं आपके पर्सन कल रात किस एनर्जी में थे। आपको क्या करना है, पूरा फोकस करना है अपने पार्टनर के ऊपर। देखते हैं क्या कुछ आता है। ओके गाइस, मुझे सबसे पहले अगर कुछ एनर्जी यहाँ पर आ रही है तो आपके पर्सन ने कल रात आपके सपने देखे हैं, चाहे वो खुली आंखों से हो चाहे सोने के बाद हो। देखो, आपका पार्टनर लेट नाइट तक जागते रहते हैं, लेकिन जब भी इसको नींद आई होगी तो इसने आपका सपना ज़रूर देखा है, और वो सपना कुछ ऐसा था कि वो आपको मनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि या तो इस इंसान ने आपको बहुत ज़्यादा सपने दिखाए हैं और ये इंसान उन सपनों को पूरा नहीं कर पाया है। हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके पर्सन ने आपको पास्ट में बहुत सपने दिखाए और वो इंसान उन सपनों को पूरा नहीं कर पाया। अगर ऐसी कुछ एनर्जी है तो इस इंसान को रिग्रेट है उन बातों के लिए कि उसने आपको सपने तो दिखाए लेकिन वो सपनों को पूरा भी नहीं कर पाए। यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं कि आप दोनों के बीच में डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। या तो फिजिकली डिस्टेंस तो है ही, या तो आप बहुत ज़्यादा एक हो सकता है किसी और सिटी में रहते हो, दूसरे किसी और सिटी में रहते हो, या आप दोनों के बीच में इमोशनली डिस्टेंस आया हो, ऐसे भी हो सकता है गाइज, ठीक है। आपके पर्सन को अपने लाइफ में बहुत स्ट्रगल करना पड़ा है, ठीक है। उस इंसान को ज़िंदगी में कुछ भी आसानी से नहीं मिलता है, उसने हमेशा स्ट्रगल किया है और उसको इस रिश्ते के लिए, इस प्यार के लिए या आप दोनों की शादी के लिए भी बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा, क्योंकि उसको समझ में आ चुका है कि उसको लाइफ में कुछ भी आसानी से मिलता ही नहीं है, तो उसको उसका प्यार भी आसानी से नहीं मिलेगा। इस कदर आपके पर्सन की सोच है। कल रात इस इंसान को बहुत सारे ख्याल आ रहे थे कि अगर वो इस रिश्ते में आगे बढ़ेंगे तो उनको बहुत ज़्यादा संघर्ष करना पड़ेगा, चाहे अपने परिवार से हो, चाहे आपके परिवार से हो, चाहे आप दोनों के विचार जो मैच नहीं होते हैं उसकी वजह से हो। देखो गाइस, कभी-कभी आप दोनों के विचार जो मैच नहीं होते ना, उससे बहुत बड़ी तकलीफ होती है। और सच बोलूँ तो कोई भी इंसान बुरा नहीं होता है, विचार बुरे होते हैं, ठीक है। अगर आपके पर्सन ने गलतियाँ की है तो उसके विचार बुरे हैं, वो इंसान बुरा नहीं है, ओके। यहाँ पर वी अक्षर मुझे दिखाई दे रहा है, यहाँ पर यफ दिखाई दे रहा है, के दिखाई दे रहा है, यहाँ पर मुझे आर भी दिखाई दे रहा है, आर, ओके। और गाइस मैं एक बात बता दूं कि नंबर सेवन यहाँ पर बहुत स्ट्रांग हो सकता है। यू अक्षर, यू फॉर अम्ब्रेला, सी अक्षर, और यहाँ पर यच अक्षर भी बना है, ठीक है, और यन अक्षर भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ओके, तो गाइस जो जैसे कि मैंने बोला कि कोई भी इंसान बुरा नहीं होता है, उसके विचार बुरे होते हैं। तो अगर इस इंसान ने आपको तकलीफ दी है तो इसके विचार बुरे थे। ये इंसान दिल का अच्छा है, ये आपसे प्यार भी करता है, ये आपके बहुत ज़्यादा सपने देखता है। कल रात भी इसने आपके सपने देखे हैं, चाहे वो खुली आंखों से हो चाहे बंद आंखों से हो। गाइस आपका पर्सन आपको इतना ज़्यादा सोचता है। जब देखो सोने से पहले ये इंसान अगर आप ही के बारे में सोचेगा तो इसको आपके ही सपने आएंगे, ये सच है। सोने से पहले अगर इंसान बार बार आपके ऊपर इसका ध्यान जा रहा है, इसका पूरा फोकस आपके ऊपर है, आप दोनों के बीच में क्या कुछ घटित हुआ उसके ऊपर है, तो अगर वो अच्छे अच्छी बातें सोचेंगे तो अच्छे सपने आएंगे आपके बारे में। और अगर वो बुरे बुरे बातें सोचेंगे या पास्ट के झगड़े हैं उसके ऊपर फोकस करेंगे तो इनको सपना भी वैसा ही आएगा। तो लेकिन कल रात की जो है, देखो यहाँ पर बड़ा सारा सी बना है, सी अक्षर बहुत खास हो सकता है कुछ लोगों के लिए, क्योंकि सी बार बार सी आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। और जैसे कि एक साइकिल, ये देख रहे हो आप, ये गोल है जो टूट गया, तो एक साइकिल जो कंप्लीट नहीं हो रही है, चाहे वो कार्मिक साइकिल हो, ठीक है। गाइस मुझे यहाँ पर बार बार ऐसी एनर्जी आ रही है कि आपके पर्सन पछता रहे हैं, उन्होंने जो कुछ भी बेवकूफ़ वाली हरकतें जो पास्ट में की है, ये इंसान फुल रिग्रेट है। कल रात इस इंसान को एक पल भी चैन नहीं पड़ रहा था। आपकी ब्यूटीफुल फ़ोटोज़ तो है ही इसके पास, बहुत ज़्यादा देखते भी हैं उनको फ़ोटोज़ को। आपके पर्सन चाहते हैं, वो चाहते हैं इस रिश्ते में आगे बढ़ना, वो चाहते हैं आपको भर भर के प्यार देना। गाइस मुझे ऐसा लगता है कि अगर अगर आप इस इंसान की तरफ जाते हो तो ये इंसान आपको भर भर के प्यार देगा, क्योंकि इसको पछतावा हो रहा है उसकी खुद की गलतियों के लिए। और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये आपको वो प्यार दे जिसके आप हकदार हो, जो प्यार आप डिज़र्व करते हो, क्योंकि इसको पता है कि आप प्यार ही प्यार डिज़र्व करते हो। आप इग्नोर या जो कुछ भी इसने आपके साथ बर्ताव किया है पास्ट में, वो सारी बातें आप डिज़र्व नहीं करते हो। आप सिर्फ प्यार और प्यार डिज़र्व करते हो। ये बात इस इंसान को कल रात बहुत ज़्यादा महसूस हो रही थी, ठीक है। गाइस मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन आने वाले समय में अचानक यू टर्न लेने वाले हैं। इस इंसान की कुछ प्लानिंग ऐसी चल रही थी, मे बी इस वैलेंटाइन अचानक इंसान आपकी ज़िंदगी में वापस आ जाए और आपको सॉरी भी बोले। अचानक यू टर्न लेंगे आपके पर्सन, मतलब आपने सोचा भी नहीं होगा और आपको तो ऐसा फील होगा कि ये इंसान आपसे प्यार ही नहीं करता है, ये क्या आएगा, ये क्या प्यार करेगा। ऐसे कुछ निगेटिविटी में जब आप जाओगे अचानक, मतलब आपने जो सोचा नहीं होगा उससे परे होने वाला है। और कल रात आपके पर्सन इसी एनर्जी में थे कि वो आपको कुछ सरप्राइज करना चाहते हैं। मे बी हो सकता है कि आने वाले वैलेंटाइन डे को वो आपको सरप्राइज दे, ठीक है, आपके पर्सन अचानक यू टर्न लेंगे जिसकी आपने उम्मीद भी नहीं की थी, ठीक है। और गाइज मुझे यहाँ पर बहुत ऐसी एनर्जी आ रही है कि पर्सन इमोशनली फील कर रहा था आपको। सिर्फ देखो अट्रैक्शन तो है ही, डेफिनेटली है, आपकी ब्यूटी देख के इस इंसान को अट्रैक्शन हो ही जाता है, वो चाहे वैसा सोचे भी ना, लेकिन जैसे जैसे वो आपके फ़ोटोज़ देखते हैं तो उनको अट्रैक्शन हो ही जाता है फिजिकली। लेकिन ये इंसान दिल से भी सोच रहा था, इस इंसान के दिल में जो प्यार है आपके लिए, इस इंसान को लगता है कि वैसा प्यार आपको कोई नहीं कर सकता। इस इंसान को ऐसा लगता है कि किसी ने तुम्हें उतना चाहा भी नहीं होगा जितना कि मैं तुम्हें याद करता हूँ। इस इंसान को फुल विश्वास है, इस इंसान को पूरा पूरा विश्वास है कि वो आपसे बहुत प्यार करता है, इतना प्यार करता है कि उतना प्यार आपको कोई और कर भी नहीं सकता। तो देखो सेम एनर्जी तो आपकी भी है कि आपने भी इस इंसान को इतना प्यार दिया है कि इस इंसान से भी उतना प्यार कोई और नहीं कर सकता। तो प्यार में तो टक्कर है भाई यहाँ पर, आप भी बहुत प्यार करते हो, इंसान भी बहुत प्यार करते हैं। मे बी आपको भी ऐसा लगता हो कि जैसा प्यार आप इस इंसान से करते हो इसको दुनिया में कोई और नहीं कर सकता, और ये सही भी है, सच भी है। जब आप बिछड़ गए हो तो भी आप इस इंसान के रीडिंग देख रहे हो, अपना कीमती टाइम दे रहे हो इस इंसान को, ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है। आप इस इंसान को बहुत प्यार करते हो और करते रहोगे। ये इंसान आपके दिल से नहीं जाएगा गाइस, मैं आपको बता दे रही हूँ। आप भूलने की कोशिश करो, ये इंसान उतना ज़्यादा याद आएगा आपको, तो आप कोशिश मत करो, जो हो रहा है नेचुरली होने दो। कोशिश करोगे तो उसमें फेल हो जाओगे, ठीक है। भूलने की कोशिश अगर करोगे तो पूरी तरीके से फेल हो जाओगे। तो जो हो रहा है उसे नेचुरली होने दो। याद आ रहा है तो ठीक है, नहीं याद आ रहा है तो ठीक है। गाइस मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं कि आपके पर्सन प्यार तो बहुत करते हैं, लेकिन इस इंसान ने हर वक्त अपनी बातों को छुपा कर रखा, चाहे वो अच्छी बातें हो चाहे बुरी बातें हो, चाहे उसके दिल में आपके लिए भर भर के प्यार हो, चाहे उसके पर्सनल लाइफ में जो इश्यू है, जो प्रॉब्लम है। इस इंसान को क्या लगता है कि अगर वो कुछ भी आपको बताने के लिए जाएगा ना तो उसकी इमेज डाउन हो जाएगी। देखो अब उसके पर्सनल लाइफ में बहुत कुछ प्रॉब्लम है, ऑब्स्टिकल्स बहुत ज़्यादा है। इस जैसे कि मैंने पहले भी बोला कि इस इंसान को लगता है कि उसको कुछ भी आसानी से नहीं मिलता, उसको बहुत संघर्ष करना पड़ता है। तो इस इंसान की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा संघर्ष है और ये इंसान उसके बारे में कभी भी आपसे चर्चा नहीं करता है। उसने कभी भी आपको नहीं बताया कि उसके लाइफ में कितने प्रॉब्लम हैं, क्योंकि वो ऐसा सोचता है कि अगर वो आपको ऐसा बताएगा कि उसके पास फाइनेंस नहीं है, उसके पास ये नहीं है, वो नहीं है, तो आपके सामने उसकी इमेज डाउन हो जाएगी। इसको ना बहुत ज़्यादा क्या बोल सकते हो उसको कि इनसिक्योरिटी बहुत ज़्यादा उसको मे बी हो सकता है। अब कितने लोगों के साथ रेजोनेट होता है पता नहीं, हो सकता है कि आपके फ्रेंड्स इस इंसान से भी ज़्यादा हैंडसम हो, या तो कोई बहुत सारे हो सकते हैं या कोई एक हो सकता है।
इस इंसान को इस बात का भी डर है कि यार उसका वो दोस्त है, वो तो मुझसे भी ज़्यादा हैंडसम दिखता है, अगर लड़की है तो वो तो मुझसे भी ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखती है। ऐसी कुछ एनर्जी कि इस इंसान को हमेशा डर लगा रहता है कि आपको कोई और ना ले जाए, आप किसी और से ना शादी कर ले। तो कल रात में इस इंसान को यही यही ख्याल बहुत सता रहे थे कि अगर है जिसका भी ऐसा चल रहा है कि आपका कोई दोस्त जो इस इंसान से ज़्यादा हैंडसम है तो कमेंट ज़रूर करना, क्योंकि यही एनर्जी मुझे बार बार आ रही है। तो गाइस आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि वो जो दोस्त आपका है वो इससे भी ज़्यादा हैंडसम है, तो क्या आप उससे बातें करते होंगे, क्या आपके दिल में उसके लिए कुछ है? मतलब इसको शक होता है, इसको डर लगता है कि देखो इस इंसान को समझ में नहीं आ रहा कि प्यार खूबसूरती से नहीं होता है, प्यार हो जाता है बस। अगर खूबसूरती से होता, चेहरे से प्यार होता तो न जाने कितनी जोड़ियाँ ऐसी हैं जो बिल्कुल परफेक्ट मैच नहीं है एक दूसरे के लिए, एक बहुत खूबसूरत है एक नहीं है। तो प्यार चेहरे से होता ही नहीं है। ये इस इंसान को काश कभी समझा होता, क्योंकि देखो हुआ क्या है कि इस इंसान ने आपके चेहरे से प्यार किया है पहले पहले, जब स्टार्टिंग में आप मिले तो इसने आपकी ब्यूटी ही देखी और उसके बाद इसको इमोशंस जा, उसके बाद आप उसके दिल में जाकर उतरे हो। तो इसको जो उसको फील हुआ, उसको लगता है कि सबको ऐसा ही फील होता होगा। तो ये इंसान ने आपकी ब्यूटी देखकर आपको सिलेक्ट किया था, तो इसको लगता है कि आप भी दूसरों की ब्यूटी देखकर आप उसको दिल में जगह देते होंगे। तो गाइस मुझे यहाँ पर ऐसी एनर्जी है कि आपके पर्सन को बहुत तकलीफ होती है इस बात से, अगर कोई इससे ज़्यादा हैंडसम लड़का या ब्यूटीफुल लड़की आपके आसपास भी घूमे तो इसको बहुत तकलीफ होती है, जलन होती है, जेलसी, बहुत ज़्यादा जेलसी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। गाइस मुझे लगता है कि आपका पर्सन तो बस उसका अगर बस चले ना तो ये इंसान रात दिन आपके ऊपर नज़र रखे कि आप कहाँ जा रहे हो, आप किससे बात कर रहे हो। ये इसका प्यार ही है, मैं ऐसा नहीं कहती कि बस ये आपके ऊपर शक करता, इसका प्यार है, ये आपको खोना नहीं चाहता है। और जो इंसान खोना नहीं चाहता है, ये बात गलत है कि आपके ऊपर वो शक करता है, लेकिन इसका प्यार ही समझो कि उसका इतना ज़्यादा प्यार है आपके ऊपर कि वो इंसान आपको किसी और का होने ही नहीं देना चाहता, वो इंसान अपने आप से आपको कभी दूर नहीं करना चाहता, जबकि खुद उसने इतनी बड़ी गलती करके आपसे दूरियां बना ली है और चाहता क्या है कि आप कभी भी उससे दूर ना जाए। गाइस बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर ये है कि आपका पर्सन बहुत तड़प रहा था आपके लिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा तड़प रहा था और उसको लगता है कि बहुत जल्द कुछ ना कुछ हो जाए, कुछ ना कुछ इस रिश्ते में पॉजिटिव हो जाए। मे बी इस इंसान को ऐसा लगता है कि आने वाले वैलेंटाइन तक सब कुछ ठीक हो जाए। ऐसे बहुत सारे ख्याल आपके पार्टनर के मन में कल रात चल रहे थे। गाइस यहाँ पर अगर आप एक लड़की है तो आपके बाल बहुत खूबसूरत हो सकते हैं, आपके आईब्रोज बहुत खूबसूरत हो सकते हैं, मुझे ऐसी एनर्जी यहाँ पर है। और कुछ लोगों के लिए आपकी नोज़ ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, जैसे कि भगवान ने बड़ी फुर्सत से आपको बनाया है, ऐसी वाली ब्यूटी यहाँ पर है, ठीक है। आपके पर्सन चाहते हैं कि आप उनके साथ अपनी फीलिंग्स को शेयर करें, जो कुछ भी आप फील करते हो उसके लिए, ठीक है। कल रात इस इंसान के मन में ये भी ख्याल चल रहे थे कि आप ना अपनी फीलिंग्स को शेयर नहीं करते हो। अब देखते हैं टैरो से, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है प्लीज़ प्लीज़ लाइक कर दो, आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और एक प्यारा सा कमेंट करके यूनिवर्स में ग्रैटिट्यूड भी सेंड कीजिएगा। देखते हैं गाइस, आपके पर्सन समझने की कोशिश बहुत कर रहे थे, ठीक है, अपनी गलतियों के ऊपर सोच विचार करने की कोशिश ये इंसान कल रात बहुत ज़्यादा गहराई से कर तो रहा था, लेकिन कुछ बातें ऐसी है जो अभी भी उसके दिमाग में नहीं उतर रही हैं। कुछ बातें ऐसी है, हो सकता है बहुत सारी गलतफहमियां हो या कुछ ऐसे बातें घटित हुई हो पास्ट में कि इंसान के दिमाग से ऊपर जा रही थी, हो सर से ऊपर जा रहा, जा रहा था पानी, ठीक है। तो कल रात इन्होंने कोशिश बहुत की बातों को समझने की, मे बी जिन बात, जिन सवालों के जवाब इनको चाहिए उन्होंने बहुत सोचा, लेकिन उन सवालों के जवाब इस इंसान को नहीं मिले, ठीक है। द हर्मिट की एनर्जी वर्गो राशि हो सकती है उनकी, ओके। और देखते हैं, देखो सोए नहीं है कल रात, रो रहे थे गाइस। मैंने बोला ना, इस इंसान को आपको खोने का बहुत डर लगता है। इस इंसान को एंजाइटी हो रही थी, इस इंसान को परेशानी हो रही थी, दिक्कत हो रही थी आपसे दूर रहने से, और इंसान बिल्कुल नहीं चाहता है आपसे दूर रहना। और मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा दिन तक इंसान आपसे दूर रहेगा। नंबर नाइन यहाँ पर स्ट्रांग बना है। नंबर नाइन ये भी बता रहा है कि कुछ लोगों के लिए नौ दिन के अंदर या कुछ लोगों के लिए तो नौ घंटों के अंदर भी इस इंसान की तरफ से कुछ कॉल, कुछ मैसेज रिसीव हो सकता है। कुछ ये इंसान अपनी फीलिंग्स आपसे शेयर कर सकता है, क्योंकि इसका मन करता है आपसे बात करने को, जबकि वो आपसे चाहता है कि आप पहले बात करें और आप अपने दिल की फीलिंग्स को शेयर करें, लेकिन इसका मन भी कर रहा है कि आपको वो अपने दिल की बात बताए कि वो कितना कितना परेशान है आपके बिना, वो बिल्कुल खुश नहीं है, वो बहुत सैड, बहुत ही ज़्यादा सैड एनर्जी में आपके पर्सन कल रात थे। देखो ऐसे बिछाने पर बैठे थे, ठंडी का समय है, रज़ाई ओढ़ के रखी थी और माथा पकड़ के परेशान हो रहे थे और रो रहे थे। इनके आंखों में पानी था। आपके पर्सन अंधेरे में बैठे थे, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा परेशानी इस इंसान के चेहरे पर मुझे दिखाई दे रही है और वो अपनी फीलिंग्स को कल रात छुपा रहे थे। ये इंसान इतना परेशान हो रहा था, लेकिन उसने आपको एक शब्द भी नहीं बोला कि वो कितना परेशान है आपके बिना। राशि है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। गाइस रो रहे थे वो कल रात। इस इंसान को जब भी वो सोचता है उसको खोने का ही डर लगता है आपको।
और कुछ लोग जैसे कि देखो इंतज़ार, आपके पर्सन मैंने अभी अभी क्या बोला कि वो इंतज़ार करते कि आप पहले उनसे बात करें, आप पहले अपनी फीलिंग्स को शेयर करें। डेफिनेटली कल रात भी सिर्फ सिर्फ इंतज़ार में थे इंसान कि काश आपकी तरफ से कोई तो हिंट मिले। गाइस ये इंसान चाहता है कि कुछ तो ऐसा मिले आपकी तरफ से कि आप चाहते हो उस इंसान से बात करना, चाहे वो स्टेटस में हो, चाहे स्टोरी में हो, कहीं पर भी हो, ऐसा कोई हिंट इस इंसान को चाहिए कि आप उससे बात करना चाहते हो। इंतज़ार कर रहे थे वो और बहुत ज़्यादा ऑनलाइन, ठीक है, बहुत ज़्यादा ऑनलाइन वॉच भी कर रहे थे, आपका इंतज़ार भी कर रहे थे। मे बी कल रात आप ऑनलाइन नहीं थे, इस इंसान को नहीं दिख रहे थे और इंसान कोशिश कर रहा था कि आप कहाँ हो, क्या हो, ठीक है। और जैसे कि मैंने candle wax में भी बोला था कि आप दोनों लॉन्ग डिस्टेंस पे हो सकते हो या आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा इमोशनली डिस्टेंस आ चुका है जिसको आप जिसको आपके पार्टनर भर के निकालना चाहते हैं, ठीक है। राशि है एरीज, leo, सैजिटेरियस। गाइस झूठ बोला गया है आपके साथ डेफिनेटली। uh, मुझे तो ये भी एक बहुत बड़ी वजह लगती है कि इंसान आपसे बात नहीं कर पाता है, क्योंकि इसको ऐसा लगता है कि अगर ये आपसे बात करेगा तो आप इसको छोड़ने नहीं वाले, आप इसको बोल दोगे कि तुमने तो ये झूठ बोला, तुमने वो बातें छुपाई, बहुत ज़्यादा छुपाया इस इंसान ने, और वो सच सामने ना आ जाए, ठीक है। सच सामने आने से डरता है आपका पार्टनर और वो आ, सोचता है कि बात करे आपसे, लेकिन उसको डर लगता है कि अगर वो आपसे बात करेगा तो आप उसका झूठ पकड़ लोगे और आप उसको बहुत कुछ सुनाओगे। और अभी भी कुछ लोगों के लिए तो हो सकता है कि इंसान अभी भी आपसे बहुत कुछ छुपा रहा है। मे बी ऐसे कुछ बातें हैं उसकी लाइफ में, जैसे मैंने पहले भी आपको बोला, ठीक है। छुपाने की आदत इस इंसान को बहुत ज़्यादा है, छुपाने में आपका पार्टनर बहुत माहिर है, उसके दिल में क्या चलता है कभी भी आपको पता नहीं चलता है, इतना ज़्यादा वो छुपाता है। वो अच्छी बातें भी हो सकती हैं, वो बुरी बातें भी हो सकती हैं, ठीक है। कल रात आपके पर्सन एक न्यू बिगिनिंग के बारे में सोच रहे थे कि क्या करे, क्या करे कि इस रिश्ते का, देखो कार्ड कैसे आए हैं, यहाँ पर अंधेरा है, कल रात अंधेरा, और ये इंसान इस अंधेरे से निकलकर इस सवेरे में आना चाहता है, इस उजाले में आना चाहता है। यहाँ पर भी देखो कैसे अंधेरे में है आपका पर्सन, यहाँ पर भी देखो डेथ की एनर्जी बता रही है आपका पर्सन कल रात एक न्यू बिगिनिंग के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे थे। आपके पार्टनर चाहते हैं जल्द से जल्द इस रिश्ते में एक न्यू बिगिनिंग हो जाए और इस रिश्ते का एक ब्राइट फ्यूचर हो, एक ब्राइट फ्यूचर की उम्मीद करते हैं आपके पर्सन आपसे। डेथ की एनर्जी है, स्कॉर्पियो एनर्जी है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई स्ट्रांग है यहाँ पर, एरीज, leo, सैजिटेरियस भी है, फायर बहुत है इस इंसान के अंदर और ओवर थिंकिंग भी बहुत ज़्यादा करते हैं आपके पार्टनर। कल रात भी इतनी ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहा था आपका पर्सन और खुद को ही दुखी पा रहा था। जितना ज़्यादा वो सोच रहा था उतना ही ज़्यादा वो दुखी हो रहा था, उतने ही ज़्यादा उसकी आंखों में आंसू आ रहे थे, ठीक है।
अट्रैक्शन, मैंने आपको पहले ही बोला ना, candle wax में भी बोला था कि इस इंसान को जितना ज़्यादा वो आपकी फ़ोटोज़ देख रहा था उतना ही ज़्यादा उसको कल रात अट्रैक्शन हो रहा था, ठीक है। बहुत अट्रैक्शन है आप दोनों के बीच में। वन चांस, एक चांस चाहिए आपके पर्सन को खुद को साबित करने के लिए, ठीक है। तभी, तभी वो आपका इंतज़ार कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि आप उनको एक मौका दें। वो इस रिश्ते को, वो आपको हरगिज़ खोना नहीं चाहते गाइस, वो एक मौका मांग रहे हैं आपसे, ठीक है। अपनी गलतियों पर रिग्रेट है, पछतावा है, रो रहे हैं और एक मौके के इंतज़ार में है खुद को हीलिंग। देखो आपकी तरफ में भी इंसान हीलिंग भेज रहा था, अगर इसको लगता है कि इसने आपको बहुत दुख दिया है, अगर इसने आपको बहुत ज़्यादा, देखो फॉरगिव डेफिनेटली गाइस, यहाँ पर बहुत ऐसे ही लोग हैं कि इसने आपको बहुत ज़्यादा दुख दिया है और ये इंसान इंतज़ार कर रहा है कि आप उसको माफ़ करें, तभी तो वो आपके कॉल मैसेज का इंतज़ार कर रहा है, तभी तो वो चाहता है कि आपकी तरफ से कुछ हिंट मिले, क्योंकि इसने बहुत गलतियाँ कर दी हैं और इसको अब फॉरगिवनेस की ज़रूरत है, माफ़ी की आवश्यकता है आपके पर्सन को। देखते हैं क्या गाइडेंस है आपके लिए। सबसे पहले आपको फेथ रखना होगा। जो कुछ भी आपके जीवन में अभी हो रहा है उसमें आपकी भलाई है। अपने भगवान के ऊपर, अपने आप के ऊपर, डिवाइन के ऊपर फेथ रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी हो चुका है। फ्रीडम, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपको फ्रीडम नहीं मिल रहा है, ठीक है, और पेशेंस तो आपको रखना पड़ेगा। और जो लोग यहाँ पर ऐसे हैं जो अपने लाइफ में बहुत कुछ हासिल कर सकते हो लेकिन आपको फ्रीडम नहीं मिल रहा है, तो गाइस कोशिश कीजिएगा अपने परिवार वालों को समझाने की, क्योंकि अगर आपको फ्रीडम मिलता है तो आप लाइफ में बहुत कुछ अचीव कर सकते हो। स्पेशली अगर आप यहाँ पर लड़कियाँ देख रहे हैं तो हो सकता है कि आपको घर वाले बिल्कुल फ्रीडम नहीं देते हैं। पेशेंस रखना पड़ेगा, जो भी होगा आपकी ज़िंदगी में वो सही होगा। अपने भगवान के ऊपर विश्वास रखो, जो भी हो रहा है वो सही हो रहा है, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।